नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक Share कर दीजिएगा। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में एक मामला चल रहा था जिसको लेकर के बहुत तगड़ी लॉबिंग की गई थी सिस्टम के द्वारा। उस मामले के बारे में आप लोगों को थोड़ा बहुत जानकारी होगी भी। हल्द्वानी में एक जगह है, वहां पे रेलवे की जमीन पे 4365 अवैध मकान बना लिए गए, इंक्रोचमेंट करके, अतिक्रमण करके। दावा किया गया कि वहां पे 50,000 लोग रहते हैं। मामला पहुंचा कोर्ट में, पहले पहुंचा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से मामला खारिज हुआ तो उसके बाद पहुंचा हाई कोर्ट में उत्तराखंड की। उत्तराखंड के हाई कोर्ट ने उत्तराखंड की सरकार को निर्देश दिया कि ये जितना भी इंक्रोचमेंट है, ये जितना भी अतिक्रमण है, इस सबको तोड़ा जाए, हटाया जाए और रेलवे को जमीन वापस दी जाए, क्योंकि रेलवे को अपना विस्तार करना है। उसके बाद इस देश का जो एक, एक कहते हैं ना लेफ्ट लिबरल गैंग, जैसे प्रशांत भूषण हो गए, abhishekmanusinghvi, इस तरीके के लोग, congress पार्टी, this that, ये सब इकट्ठा हुए, जिसमें इमरान प्रतापगढ़ी सांसद है congress पार्टी का, वो भी, और ये लोग पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने तत्काल रोक लगा दी थी। फिर से मामला कल सुना गया और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा आपको वो बताऊंगा, उसकी एनालिसिस करूंगा और आप खुद से सोचिएगा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले क्या मानवीय ग्राउंड पे ही होते रहेंगे, क्या आर्टिकल 21, आर्टिकल 15, आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 के तहत ही होते रहेंगे, या इस देश में बने हुए कानूनों का कोई मतलब है, या एक तरीके से छूट दी जा रही है कि आप जितना मन करे उतना इंक्रोचमेंट करिए, मकान बना लीजिए, बच्चे पैदा कर लीजिए, फिर उसके बाद उनको प्रोटेस्ट में आगे कर दीजिए, फोटो खिंचवा लीजिए, वीडियो बना लीजिए। सुप्रीम कोर्ट तो बैठा ही है, कह देगा कि मानवीय आधार पे इनको बसाने का इंतजाम किया जाए, तब इनको हटाया जा सकता है, अदरवाइज इनको नहीं हटाया जा सकता। इसके अलावा भी सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारी बातें की, तो आइए डिस्कस करते हैं और देखते हैं क्या-क्या बातें हुई। हल्द्वानी के रेलवे ट्रैक से नहीं हटाया जाएगा अतिक्रमण, सुप्रीम कोर्ट ने लगाई फिर से रोक। फिर क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम निर्दयी नहीं हैं। कोर्ट का काम क्या है? कानून का पालन करवाना जो इस देश की संसद में बनता है।
ठीक है, मानवीय ग्राउंड कभी-कभी आता है, लेकिन आप सोचिए कि अगर आपके घर कोई चोरी कर ले या सरकार के घर कोई चोरी कर ले, चाहे वो जमीन की चोरी हो, चाहे किसी कंपोनेंट की चोरी हो, चाहे किसी वस्तु की चोरी हो, तो क्या इस देश की अदालतें दया के नाम पे उनको छोड़ देंगी? जो रेलवे की जमीन है वो एक तरीके से चोरी करके बनाया गया है वहां पे अपना घर। बनाते वक्त लोगों को पता था कि ये चोरी की जमीन है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट कहता है कि अरे हम इतने निर्दयी नहीं है, इतने लोगों को नहीं हटा सकते। तो सुप्रीम कोर्ट को एक क्राइटेरिया बना देना चाहिए कि कब हटा सकते हैं, कितने लोग होंगे तो हटा सकते हैं। क्या एक भी व्यक्ति पे सुप्रीम कोर्ट निर्दयी हो सकता है? या एक सवाल और पैदा होता है कि क्या उत्तराखंड की हाई कोर्ट निर्दयी थी जो इनको हटाने के लिए कह दिया और सुप्रीम कोर्ट निर्दयी नहीं है? तो पहले कोर्टें आपस में तय कर लें, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपस में तय कर लें कि कौन दयावान है और कौन निर्दयी है। देखिए, लॉजिक टू लॉजिक बात चलेगी। जो लॉजिक सुप्रीम कोर्ट ने दिया वही लॉजिक मैं भी दे रहा हूं, मैं कोई अलग से अपनी कोई खिचड़ी नहीं पका रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इतने निर्दयी नहीं हो सकते, आखिर में जो वहां लोग रह रहे हैं वो इंसान हैं। तो इसका मतलब उत्तराखंड के हाईकोर्ट ने जब फैसला दिया कि इनको वहां से हटा करके रेलवे को जमीन वापस की जाए तो वो निर्दयी थे। तो कहिए आप ना स्पष्ट रूप से कि उत्तराखंड हाईकोर्ट का फैसला जो था, उत्तराखंड हाईकोर्ट निर्दयी है, सुप्रीम कोर्ट निर्दयी नहीं है। ठीक कहा यार, बताइए इतने लोगों पे बुलडोजर कैसे चल सकता है? खैर, सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार 24 जुलाई 2014 को उत्तराखंड के मुख्य सचिव को निर्देश दिया कि वह हल्द्वानी में रेलवे की जमीन पर अतिक्रमण करके रहने वाले पचास हजार, सुप्रीम कोर्ट मान रहा है कि अतिक्रमण है, सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया कि अतिक्रमण है, उसके बाद यह दलील है, उनके लोगों के लिए पुनर्वास की व्यवस्था की जाए। केंद्र और रेलवे साथ में बैठ करके पुनर्वास की व्यवस्था करे और राज्य सरकार, मतलब आप पहले सरकारी जमीन हड़पिए या किसी की जमीन पे कब्जा करिए, कब्जा करके घर बना करके रहिए, जब कुछ दिन बाद वो कब्जे अपनी जमीन वापस लेने आए तो आप कह दीजिए कि हमको बसाने के लिए जगह दीजिए, हमको पुनर्वास की व्यवस्था करिए। लेकिन इस देश की अदालतें, इस देश का कोई कोर्ट, इस देश की कोई सुप्रीम कोर्ट या इस देश का कोई वकील इतना सा सवाल पूछने के लिए नहीं तैयार है इन कोर्टों के अंदर कि ये लोग 50 साल पहले कहां रहते थे, कहां से आए थे, इनका गांव कहां है, शहर है तो इनका शहर कहां है। अगर ये पता चल जाता तो ये पता चल जाता कि क्या ये जहां से उठ करके आ करके या इंक्रोचमेंट करके जगह बना करके घर बना करके रह रहे हैं, इनके पास वहां जमीन तो नहीं है गांव में जहां ये रह सकते हैं। ये सवाल किसी ने नहीं पूछा, किसी के दिमाग में भी नहीं आया क्या?
पूछना चाहिए ना। मैं आज लखनऊ में रहता हूं, मेरा गांव आजमगढ़ में है। इसी तरह आप लोग भी बहुत सारे शहरों में जाकर के जमीन लेकर के खरीद करके बना करके रहते होंगे या किराए पे रहते होंगे। आप कहीं से तो आए होंगे वहां। एक बार जांच करने की जरूरत है कि नहीं कि ये लोग जहां से आए हैं वहां इनके पास क्या है। हो सकता है कि गांव में किसी के पास जमीनें हो, बड़ा अमीर व्यक्ति हो, बहुत सारी जमीनें हो, उसके पास गांव हो, उसके पास घर हो, उसको सरकार क्यों पुनर्स्थापन के लिए व्यवस्था करे? क्यों टैक्स पेयर के पैसे से उनको पुनर्स्थापित किया जाए, किस लिए? खैर, पूछने वाला इस देश में कोई नहीं है, इसलिए सबको छूट है। दो चार लोग मत करिएगा, उतने में तो पुलिस डंडा लेकर के भगा देगी। दस पांच हजार लोग जाइए, सरकार की किसी जमीन को कब्जा कर लीजिए, रहने लगिए उसमें। जब हटाने की बात आएगी तो सुप्रीम कोर्ट चले जाइएगा, सुप्रीम कोर्ट में कह दिएगा मानवीय आधार साहब, हम लोग बताए तो कहां जाए साहब, हटा रही है सरकार तो निर्दयी हो गई एकदम। हाई कोर्ट मत जाइएगा, क्योंकि हाई कोर्ट कानून के हिसाब से फैसला कर देगी और कह देगी कि हटा हटाओ इनको, इनको तो हटाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट जाइएगा, सुप्रीम कोर्ट से नीचे बात नहीं बनेगी, है ना, क्योंकि दया सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अंदर है और किसी कोर्ट के अंदर कोई दया नहीं है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश कह रहा है। केंद्र की याचिका दायर कर पिछले पांच जनवरी को आदेश को रद्द करने का आग्रह किया था। सुप्रीम कोर्ट ने हल्द्वानी में उनतीस एकड़ भूमि से अतिक्रमण हटाने के लिए उत्तराखंड हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी थी, जिस पर रेलवे ने दावा जताया था। Justice Suryakant, justice Dipankar Datta, justice Ujjal Bhuyan की बेंच सुनवाई कर रही थी। बेंच ने कहा कि राज्य सरकार को यह योजना बतानी होगी कि इन लोगों को कैसे, कहां पुनर्वास किया जाएगा। अभी रुकिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा क्या क्या कहा है कोर्ट ने, जानना बहुत जरूरी इस देश के लोगों को। वहीं सुप्रीम कोर्ट में रेलवे की तरफ से कहा गया कि सरकार वहां वंदे भारत चलाना चाहती है, जिसको लेकर के प्लेटफॉर्म को बड़ा करने की जरूरत है। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम रेलवे की बात को समझ रहे हैं, हम रेलवे की बात को डिनाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसमें बैलेंस करने की जरूरत है। संविधान में बैलेंस करने का काम सुप्रीम कोर्ट का नहीं है, उसके लिए इस देश के लोगों ने वोट देकर के सरकारें बना रखी है। भाई साहब क्या बात करते हैं, कोर्ट का काम नहीं बैलेंस करना, कोर्ट का काम है जो इस देश का कानून कहता है उस कानून के हिसाब से न्याय करना। अगर बैलेंस करेंगे तो इसी मानवीय ग्राउंड पे इस देश में जितने लोग भी अतिक्रमण करके रह रहे हैं उनको पुनर्वास की व्यवस्था करनी पड़ेगी इस देश के सारी सरकारों को। नजीर पेश कर रहा है सुप्रीम कोर्ट, इंक्रोचमेंट किए हो, कोई डरने की जरूरत नहीं, पुनर्वास की जब तक व्यवस्था नहीं करेगी सरकार तब तक आपको हटा नहीं सकती है। क्यों भाई, गजब हाल बना रखा है, मतलब क्या है ये?
अच्छा, फिर क्या कहती है, कहती है बस हम यह जानना चाहते हैं कि पुनर्वास को लेकर के क्या योजना है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रेलवे के रिकॉर्ड में कहा गया कि उनको जमीन के बारे में जानकारी नहीं थी पहले, आगे बढ़ने का रास्ता है, हम आगे बढ़ने का रास्ता खोजना होगा। कोर्ट ने कहा कि फॉरेस्ट एरिया को छोड़कर के किसी दूसरी लैंड को लेकर के विकल्प तलाशना जरूरी है, इन लोगों को जगह दी जाए, इन लोगों को बसाने का इंतजाम किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे से पूछा आपने कोई नोटिस जारी नहीं किया, आप पीआईएल के पीछे क्यों पड़े हैं? तो पीआईएल है, अरे पब्लिक लिटिगेशन है, जिसकी जमीन जा रही है वो जाकर के पूछे भी ना। मिलावट क्या बात कर रहे हैं आप? कह रहे पीआईएल के पीछे क्यों पड़ा? आप पीआईएल पे आदेश दे रहे हैं कि इनको पुनर्वास की व्यवस्था की जाए और आप कह रहे हैं नोटिस क्यों नहीं दिया? गजब है, बिना नोटिस बिना सारी चीजों के ही मामला पहुंच गया हाई कोर्ट और हाई कोर्ट का आदेश भी आ गया और आपको रोक लगाना पड़ा। क्यों आपको रोक लगाना पड़ा? इस पे आपने समीक्षा नहीं की, कौन पहुंचा था कोर्ट? खैर, फिर पूछा कि वहां से कितने लोगों को हटाना चाहते हैं। इस पे एसजी भाटी ने कहा, ईश्वर भाटी ने कहा, एडिशनल सॉलिसिटर ने, कि 1200 झोपड़ी हैं जिनको हटाना है वहां से, वो रेलवे की जमीन पे बनी है। 4365 मकान में से 1200 झोपड़ियों को हटाना वहां जरूरी है, रेलवे की जमीन है। कोर्ट ने आगे कहा, फिर कोर्ट क्या कहती सुनिएगा, कोर्ट सब कुछ मान रही है लेकिन कह क्या रही है, ये, ये मतलब अद्भुत है, मतलब क्या ही कहा जाए। खैर, कोर्ट ने आगे कहा अगर वे अतिक्रमणकारी हैं तो इंसान भी हैं। मिलाट, एक बात बताइए, केजरीवाल इंसान नहीं है? छोड़ दीजिए। इस देश में लाखों लाखों लोग जो जेलों में बंद हैं, क्या उनको इंसान इस देश की कोर्ट नहीं मानती है? क्या कोई चोरी किया है वो इंसान नहीं है? क्या किसी ने हत्या किया है वो इंसान नहीं है? पशुओं की तो सुनवाई नहीं होती कोर्ट में। कोर्ट में तो जो भी गया है सब इंसान है, वकील साहब भी इंसान है। रेलवे की जमीन में जो रेल पे चलेगा वो भी इंसान ही होगा, भैंस तो उसमें ढोई नहीं जाएगी रेलवे में। गजब लॉजिक है, मतलब मैं लॉजिक की बात कर रहा हूं दोस्त, जैसा लॉजिक सुप्रीम कोर्ट का वैसा लॉजिक मेरा भी है, मैं तो सवाल पूछ रहा हूं। अच्छा, फिर उन्होंने कहा वो निर्दा हैं और वो कई दशक से वहां रह रहे हैं, सबके पक्के मकान है, कोर्ट निर्दयी नहीं हो सकती, लेकिन वो अतिक्रमण जैसी चीजों को बढ़ावा भी नहीं देगी। कोर्ट कह रही हम अतिक्रमण को बढ़ावा, ये तो बढ़ावा ही है ना साफ साफ। अतिक्रमणकारियों को साफ साफ मकान तोड़ करके भगा दो, अतिक्रमण देश में रुक जाएगा, लोगों को पता चल जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट पुनर्वास की कोई व्यवस्था नहीं करेगा। भाई साहब अगर गलती से बना लिए हो, जिस दिन मामला खुलेगा उस दिन भैया यहाँ छोड़ करके जाना पड़ेगा, लेना देना पड़ जाएगा, जो पैसा वैसा कमा करके घर बनाए रहोगे वो सब भी टूट टाट जाएगा जब तक व्यवस्था नहीं होगी। अब पुनर्वास में क्या होगा? कोर्ट यह भी कहती है पुनर्वास में, सुनिएगा थोड़ा सा, कोर्ट ने बिना किसी देरी के राज्य सरकार को बुनियादी ढांचा विकसित करने, रेलवे लाइन को हस्तांतरित करने के लिए जमीन और, और लोगों को पुनर्वास के लिए निर्देश दे दिया।
एक चीज और, बाकी तो जो कहा वकीलों ने उस पर तो कोई ध्यान ही नहीं दिया कोर्ट ने। कोर्ट ने सब मान लिया। कोर्ट ने क्या माना? अतिक्रमण है, कोर्ट ने माना रेलवे की जमीन है, कोर्ट ने सब मान लिया, लेकिन कहा पुनर्वास की व्यवस्था करो यार, तब इनको हटाओ, क्योंकि वो इंसान है और बाकी लोग तो इंसान है ही नहीं। तो इंसानियत के नाते ही कोर्ट को इस देश में जितने भी कैदी हैं, जितने भी गुनाहगार हैं, चाहे किसी भी केस में, सबको छोड़ देना चाहिए। और छोड़ ही रही है ना। आर्टिकल 21 एक नया एप्लीकेशन आजकल चल रहा है कोर्ट में। आर्टिकल 21 स्वतंत्रता का अधिकार है, छोड़ दो इनको, है ना। यूएपीए के तहत अभी एक आतंकी को भी छोड़ा था कुछ दिन पहले ही, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया था। पचास हजार लोगों को बुलडोजर एक्शन का डर है। अभी जाइएगा मत, वीडियो पूरा देखिएगा। मैं आपको एक चीज और बताऊंगा, यही मानवीय आधार और कई दशकों से रहते हुए एक हरियाणा का फैसला दिखाऊंगा आपको, जो इसी देश की सुप्रीम कोर्ट ने दो साल पहले किया था और वो इससे ज्यादा तगड़ा मामला है। ठीक, अच्छा, पचास हजार लोगों को कैसे हटाएंगे, फिर इसमें अधिकांश मुस्लिम हैं, ये है वो है, दिस that दो, इस पे दुनिया भर की चीजें हो गई। चलिए कोई बात नहीं। उत्तराखंड के चीफ सेक्रेटरी, केंद्र सरकार संबंधित अधिकारी पुनर्वास योजना को लेकर के सब लोग आपस में बैठक करके चार हफ्ते बाद रिपोर्ट ला करके देनी है। पांचवें हफ्ते में हम इस मामले की फिर से सुनवाई करेंगे। किस बात की सुनवाई करेंगे? कि आप इनको हटा करके कहां भेज रहे हैं। और साथ के साथ कोर्ट ने कहा कि आप जो पुनर्वास की पॉलिसी लाएंगे वह पॉलिसी से सहमत होने चाहिए जो अतिक्रमण किए, मतलब चोर इस देश में सहमत होना चाहिए कि सरकार जो पॉलिसी लेकर के आ रही है उनके लिए पसंदीदा है कि नहीं है। अगर मान लीजिए नहीं पसंद आई तो, तो आप पसंद करवाइए, पैर पकड़ के पसंद करवाइए उनके, नहीं नहीं साहब आप पसंद कर लिए, बताइए कौन सा जमीन लेंगे, इधर वाली लेंगे, तो नहीं नहीं इधर वाली, दूसरी वाली ले लीजिए। आपने इतना महान काम किया तीस चालीस साल में, वहां पे आपने कब्जा किया रेलवे की जमीन, उसके बदले आपको रिवर्ट तो मिलना चाहिए ना, है? नहीं मिलना चाहिए? बताइए, आपने इतना महान कार्य किया, आपने पचास साल तक भोगा रेलवे की जमीन को, उसका तो रिवर्ट आपको मिलना चाहिए। कोर्ट दिलवा रही है तो मिलेगा ही। <clears throat> अब आपको लाते हैं दूसरे मामले। एक सौ पचास साल से, कितने साल से, यहां पे तो चालीस पचास साठ साल का मामला है, एक सौ पचास साल से सौ एकड़ सरकारी जमीन पर रह रहे परिवारों को खाली करनी होगी जमीन। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद प्रशासन हुआ सक्रिय। दो साल का दो साल पुराना मामला है, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। सौ एकड़ जमीन थी गांव में, वहां पे कोई रेलवे किसी को खाली कराना कोई जरूरत नहीं थी, कोई रेलवे का विस्तार नहीं होना था, कोई वहां पे सरकारी योजना नहीं लगनी थी, कोई वहां पे स्कूल विद्यालय हॉस्पिटल नहीं बनना था। डेढ़ सौ साल से लोग रह रहे थे उस सरकारी जमीन पे। ठीक, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सबको खाली करना होगा, और यहां पे भी संख्या हजारों में है रहने वालों की। ठीक, प्रशासन सक्रिय हो गया, जमीन खा लेंगे। अब कौन कौन थे? किसान धर्म सिंह, विक्की, सुखबीर, विजेंद्र, मान सिंह, दीपक, सोमवीर। अब समझ रहे हैं ना नाम, हिंदू है ना बेचारे।
समझिएगा, है ना। कहा कि गांव जो है वो सरकारी जमीन पे बस गया है। यह जमीन गांव के चारों तरफ उपजाऊ जमीन है जिसमें सारे किसान अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं, रोजी रोटी के लिए काम करते हैं। रेवेन्यू रिकॉर्ड के अनुसार किसानों ने 1928 तक के जो रिकॉर्ड हैं उपलब्ध करवाते हैं, उस रिकॉर्ड में यह जमीन उनके दादा परदादा भी उसी जमीन पे थे। सुनिएगा, इंदिरा गांधी के सीलिंग एक्ट का कोई मतलब ही नहीं रहा, पढ़ लेते थोड़ा सा, लेकिन नहीं नहीं नहीं, सुप्रीम कोर्ट है ना, हटाओ, क्या उन कौन है, अच्छा तुम लोग चलो हटो, खाली करो। यहां पे क्या इंसान नहीं थे, यहां पे कोई मानवीय आधार नहीं था, और डेढ़ सौ साल से कब्जाधारी है, डेढ़ सौ साल से उसी जमीन पे रह रहे हैं और उन्नीस सौ अट्ठाईस तक अंग्रेजों के शासनकाल तक तो दिखाते हैं, उनका रिकॉर्ड है, कागज है उनके पास, है ना, सौ साल से ऊपर तक के तो कागज है उनके पास। अच्छा, हर तरीके का टैक्स देते हैं, अंग्रेजों को भी देते थे, भारत सरकार को भी देते थे, जो मालगुजारी और लैंड टैक्स लगता है वो सब कुछ देते थे, थोड़ा थोड़ा ही लगता है लेकिन सब देते थे। हजारों परिवार हैरान, ग्रामीण बोले सामलात जमीन ने उन्हें हर प्रकार के टैक्स दिए हैं। ग्रामीणों की चेतावनी, इंतकाब इंतकाल रद्द नहीं हुआ तो होगा बड़ा आंदोलन, कुछ आंदोलन आंदोलन नहीं हुआ, ये सब खाली करा दी गई। ठीक, सौ एकड़ जमीन। यहां पे उसी सुप्रीम कोर्ट को मानवीय आधार नहीं दिखा। मैं ऐसे पचास केस आपको ला सकता हूं, और मैं बता रहा हूं लैंड के मामले में मैं बहुत सारे बड़े बड़े लॉयरों से अच्छा जानकार हूं। आप चाहे जौन सा लैंड का मामला हो, लैंड एक्ट अठारह सौ अट्ठासी से लेकर के जो अंग्रेजों के जमाने में मिला, उन्नीस सौ एक में जो चकबंदी लॉ बना, उसके बाद जो ग्राम समाज की जमीनें जमीनों का आवंटन हुआ, उसके अलावा जो आबादी की जमीनें हैं जिसमें कलर नक्शा बनता है, वो सारी चीजें पता है। एक ही सुप्रीम कोर्ट इस देश का, एक ही कानून, दो तरीके के फैसले, और भी बहुत पुराने नहीं, दो साल के अंदर। इसमें से बहुत सारे जज हैं जो उस, उस पीरियड में थे। क्यों यहां हजारों लोग जो डेढ़ सौ साल से रह रहे हैं, उनके लिए आपके पास कोई दया नहीं, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट निर्दयी हो जाता है। और वहां पे जो रेलवे की जमीन, रेलवे अपना विस्तार करना चाहता है, वहां पे आपको दया दिखाई दे रही है, क्योंकि वहां पे आपको पचास हजार लोग दिखाई दे रहे हैं। और उन पचास हजार में ऐसा भी नहीं है कि सारे मुस्लिम हैं, कुछ हिंदू भी हैं। तो ये तो सिस्टम है। अब क्या करेंगे लोग इस फैसले के बाद? करो इंक्रोचमेंट, देखा जाएगा बाद में, तो कहीं ना कहीं जमीन देगी ना सरकार, जब हमको हटाएगी तो यह भावना बन जाएगी लोगों की, और उसको रोकना बहुत मुश्किल होगा।
क्या करेंगे आप? होप दोस्तों ये कंटेंट इफेक्ट आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो चैनल के लिए कंट्रीब्यूट करते रहिएगा। PhonePe Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया, आप इसके थ्रू डोनेट कर सकते हैं। अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिएगा, लोगों से अपील करिएगा कि इस चैनल को Subscribe करें, देखें। मैं इसी तरीके के फैक्ट्स और कंटेंट आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। आप सभी जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।